नमस्कार, आप देख रहे हैं mobile news 24 और मैं हूं नीरज कुमार। अभी जो हम आपको एक वीडियो दिखाने वाले हैं वो दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का है, जो स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किले में सदस्य दरगाह में बैठे हुए हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने भाषण को समाप्त करने के दौरान वन्दे मातरम के नारे लगा रहे हैं, लेकिन जनाब अरविंद केजरीवाल जी को वन्दे मातरम बोलने में शर्म आ रही है।
वंदे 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 वंदे।
जी हाँ, सही सुना आपने। ये देखिए, इस व्यक्ति को वन्दे मातरम बोलने में शर्म आ रही है, जैसे इसे सांप सूंघ गया हो। क्या ऐसे व्यक्ति को दिल्ली का सीएम कहलाने का कोई हक है जो वन्दे मातरम बोलने में शर्म करता हो? ये उन्हीं लोगों में से एक लग रहा है जो कि वन्दे मातरम बोलने के लिए कतराते हैं और उसके बाद उनकी आलोचनाएं होती है, आलोचना कि आप भारत में रहने लायक हैं या नहीं। ऐसे व्यक्ति, चलो कोई बात नहीं, जो वन्दे मातरम बोलने से कतराते हों, जो तथाकथित किसी विशेष धर्म से नाता रखते हों, लेकिन अरविंद केजरीवाल एक जिम्मेदार पद पर हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, संवैधानिक पद पर हैं, और ऐसा व्यक्ति अगर वन्दे मातरम बोलने से कतराता हो तो निसंदेह ऐसे लोगों पर देशद्रोह जैसे आरोप लगना तय है। और इस तरह के आरोप अरविंद केजरीवाल पर कई बार बीजेपी नेता लगा चुके हैं कि अरविंद केजरीवाल देशद्रोही है। आपने पिछले इलेक्शन में जरूर सुना होगा, ये मैं नहीं कह रहा हूं बल्कि कई सारे बीजेपी नेताओं ने भी कहा है और ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। अरविंद केजरीवाल अगर इसे देखें तो उन्हें स्पष्टीकरण जरूर देना चाहिए कि ये वीडियो ऐसा क्यों है और जब वन्दे मातरम बोला जा रहा था, सभी लोग बोल रहे थे, तो उन्होंने वन्दे मातरम क्यों नहीं बोला। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल घंटी को भी दबा दीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम फायदेमंद खबरों से आप रह सकें अपडेट।